असलाम लेकुम मैं हूँ सेना कान 24-7 कराची नियूस के साथ बात करेंगे एदुल अज़ा के हवाले से यह बिल्कुल एक दिन बाकी है एदुल अज़ा में और लोग कुछ लोग ऐसे हैं जो मंडियों का रुख करते हुए हमें नजर आ रहे हैं कुछ ऐसे हैं जो अपने जो जानवन उनने के लिए कही है । इसको जो है अपने गुर्बानी के लिए ने कर आए हैं जिनने उने च्ब में अपने जानवर को बांद रखे थे वह लोग नीचे ले कर आप चुके हैं और कुछ अलाके ऐसे हैं जिसमें मैं अगर कोरेंगी अलावाला टाउन की बात करूं तो वहाँ आज हमारे क्यामरमन ने विजिट किया तो वहाँ पर भी हमें बेशुमार जानवर जो है वो नजर आए गाए, बक्रे, उट इस तरह की चीजें सारी हमें जो है वो नजर आए बात अगर दूसरे दीगर इलाकों की की जाए तो वहाँ पर भी जो है वो इदुलजा की तैयारिया जो है वो पुर्जोश अंदाज में चल रही है मंडी का रुख हो रहा है या पिर जो दीगर मुहले की मंडिया लगी है उनका रुख कर रहे हैं लोग क्योंके चुटी भी है तो चुटी के हवाले से भी मंडियों में जो रश देखने में हमें नजर आ रहा है वो बनिजबत दुसरे दिनों के क्योंके अब एक दिन बाकी है और एक दिन बाकी रहने पर आपको भी पता है कि कुछ अगर खावतीन मार्केटों का रुख करती है तो मर्द हर्जाद जो है वो मंडियों का रुख करते हुए नजर आ रहे है और बात अगर की जये छूरी वालों की तो इनके पास थो भाई टाइम ही नहीं है बात करने का हमारे कैमरा में ने बड़ी कोश्श की कि इनसे बात कर सकें यह उन्हीनों नहीं साफ मना कर दिया जी हमारे पस टाइम नहीं है सीजन है हमारा तो अगर बात की चटाई वालों की या टोकरी वालों की तो भाई किसी के पास टाइम बिलकुल नहीं है किसी से भी बात करने का उनका लोगों का ये कहना है कि हमारा सीजन है और हम सीजन के टाइम पे हम किसी से बात नहीं कर सकते और हमारे पास अतना टाइम ही नहीं होता कि हम जी अगर बात की जाए बरसाती कसाईों की तो वलत नहीं होगा बरसाती कसाई भी जो है वो इस वक्त आ चुके हैं मैदान में और यह हमने नज़र आ रहे हैं अगर आप मेरे साथ वाली स्क्रिन पर देखे हैं तो यहां पर जो है वो छूरियां तेज करवाते भी नजर आ रहे हैं और पहले से जो है इनकी बुकिंग जो है वह स्टार्ट हो जाती है जो वाकई कसाई है वो तो उनके बस तो टाइम ही नहीं होता ईद के तिन दिन तो परसाती कसाई है वो जो है वो इस वक्त हमारे सामने हैं जिस तरह से वो बेटेवे अपनी छूरियां अ स्कृते हुआँ या चटाईयों की तो खरीटते हुए आज चुके हैं क्योंकि एद लजह में अब जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक दिन जो है वो रह चुका है और कुछ अलाके तो ऐसे हैं जहां पर जो है वो बैल को पिछले साल गाए जो है वो उन्होंने लाकर रखी ती और अब जो है वो नीचे उसको उतारा जा रहा है और बच्चों का एक रष और एक शोड जो है वो हमें सुनाई दे रहा है और जो है बच्छे किस कदर जो है वो excited हुए होoulder कि इस जानवर को का किस तरह से शो है वो नीचे होतारा जा रहा है आज तक कि लिए इतना एकल मिलें गे किसी नए program में जब तक मुझे द अज़ाद अपना रखेगा बहुत खयाल, आलाहाफिज.